नमस्कार, कैसे हैं आप सब। लालू प्रसाद यादव को चौथे केस में भी, चौथे अपराध में भी अदालत ने जमानत दे दी है। लालू एक सजा याफ्ता अपराधी हैं और एक नहीं चार चार मामले में लालू सजा याफ्ता अपराधी है। लेकिन उस लालू के जमानत की खबर जिस ढंग से लुटियन MEDIA ने एक तरह से जश्न मनाना शुरू किया, मनी लॉन्ड्रिंग के चैनल के दो बिहारी पत्रकार, वरिष्ठ और गरिष्ठ, उनके बीच जो संवाद मैंने देखा तो फिर यह एहसास हुआ कि सचमुच सालों तक कैसी पत्रकारिता चली और लालू यादव के साथ कैसे क्या किया गया। लालू का जमानत पे बाहर निकलना, यूं कहिए इसे पेरोल कहिए, क्योंकि लालू विचाराधीन कैदी नहीं है। दोनों चीजों को थोड़ा फर्क से समझना पड़ेगा कि लालू विचाराधीन कैदी नहीं है, लालू सजा याफ्ता कैदी है जिसे अदालत ने सजा दिया है। लालू एक मामले में सजा याफ्ता कैदी नहीं है, लालू चार मामले में सजा याफ्ता कैदी है। ऐसे अपराधी को नोटोरियस अपराधी कहा जाता है, मतलब जिसके ऊपर कई सारे केस हों, वो ऐसा नोटोरियस इस ढंग का क्रिमिनल हुआ। और सही मायने में यदि अदालती भाषा में समझें तो लालू एक ऐसे अपराधी हैं जिससे चार चार मामले में सजा हुई है। और लालू को जमानत पर रिहा किए जाने का जश्न है। तो मैंने देखा कि कुछ MEDIA के चिरकुट खिलाड़ियों ने यह जश्न मनाना शुरू कर दिया और आपस में यह सवाल करना शुरू कर दिया कि क्या बिहार की राजनीति में इसका असर पड़ेगा क्या। अब ये जश्न जो सो कॉल्ड खास करके बिहारी गरिष्ठ पत्रकारों ने मनाना शुरू किया, क्योंकि पले बढ़े हैं लालू के नमक पर ये सब। और इसको दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव में जब मुझे बिहार की रिपोर्टिंग करने का अवसर मिला तो बहुत गहराई से मैं समझ पाया। छपरा में जहां लालू प्रसाद यादव चुनाव लड़ रहे थे, जहां पर वो रह रहे थे, उनका जो अस्थायी निवास वहां बनाया गया, वहां रहने का अवसर मिला। बहुत कुछ गहराई से समझ पाया, वहां के रिपोर्टरों को समझ पाया किस तरह से खैर, हम जरा आज बात करेंगे आरोप प्रत्यारोपों से हटके इस टेक्निकल मामले में कि लालू यादव को जमानत मिली है, ये क्या है? क्या लालू यादव जेल में है? लालू जेल से में यदि आदमी होता है तो उसे जमानत पे निकलने का जश्न मनाया जाता है। खबरें आ रही है कि राबड़ी देवी <clears throat> Navratra कर रही हैं, लालू की एक बेटी ने आ, रोजा रखा था, तेजस्वी ने नवरात्रा रखा है, इस तरह की बातें हो रही है। और कहा जा रहा है कि लालू के पटना स्थित निवास में कहा गया है कि कोई मिलने नहीं आएगा, जश्न नहीं मनाएगा। लेकिन टेलीविजन चैनल के इस भेड़ चाल को समझिए, लालू delhi में एम्स में भर्ती हैं, लालू जेल में नहीं है। तो क्या लालू की इस जमानत की खबर में जश्न है क्या? जरा इस चीज को समझिए कि क्या लालू यादव को जो अदालत ने जमानत दी है, मतलब तीन मामले में उन्हें पहले ही जमानत मिल चुकी थी, आज चौथे मामले में जमानत आज उन्हें दे दी गई है। जरा सा इसे ब्रीफली थोड़ा समझ लीजिए। लालू प्रसाद यादव मई दो हज़ार सत्रह से लगातार जेल में है, कंटिन्यूअसली। इससे पहले कई राउंड वो जेल गए, क्योंकि वो आदतन कई सारा जो अपराध उनके ऊपर साबित हो चुका हुआ है, तो वो एक सजा याफ्ता अपराधी हैं, जिस चीज का महिमा मंडन ऐसे किया जाता है कि लालू जैसे एक राजनीतिक कैदी हो। लुटियन MEDIA ऐसे बनाती है कि लालू एक राजनीतिक कैदी हो, जबकि लालू भ्रष्टाचार के मामले में एक सजा याफ्ता अपराधी है। एक नहीं, चार मामले में अदालत ने उन्हें सजा दी है। और पांचवा मामला क्या है और क्या होना है, जरा इससे लालू यादव पे के का जो जश्न मनाया जा रहा है, क्या सचमुच लालू जमानत पे बाहर आ पाएंगे? क्या लालू इतने कच्चे खिलाड़ी हैं कि वो घर चले आएंगे? क्यों क्यों मैं कहता हूं कि लालू यादव को जमानत मिल गई है लेकिन वो घर वापसी नहीं करेंगे। जरा उसे समझने की कोशिश कीजिए। लालू को चाईबासा ट्रेजरी मामले में सैंतीस करोड़ रुपए का जो घोटाला है, चारा घोटाला, उस सैंतीस करोड़ का चाईबासा का है। उस समय में, क्योंकि ये मामला उस समय का है जब बिहार झारखंड एक था, संयुक्त बिहार के मुख्यमंत्री थे लालू, और लूट का साम्राज्य लालू ने बनाया हुआ था, और लालू को के को इसीलिए चारा चोर कहा जाता है। इस चारा चोर लालू ने बिहार का क्या किया, बिहारी शब्द कैसे लालू के कारण गाली बना। आज जब आप इस कोरोना काल में बिहारियों को अप्रवासी होते हुए जो भागते हुए देखते हैं मजदूर पे, तो उसके लिए लालू कैसे इसके अपराधी हैं। लालू सिर्फ चारा घोटाले का अपराधी नहीं है, लालू उस वर्तमान स्थिति के अपराधी हैं जिस पर कभी सवाल नहीं उठाया। बिहार यदि सबसे ज्यादा प्रवासी हुआ बिहारी तो लालू के अपराध के कारण। लालू को अभी ईश्वर ने उसकी सजा नहीं दी है, लालू को अभी इन सब चीजों की भी सजा मिली है। लालू ने बिहार में जो जंगल राज स्थापित किया, लालू के काल में जो बिहार में जंगल राज स्थापित हुआ, खौफ हुआ, डर हुआ, उसके कारण जो पूरी की पूरी पीढ़ी बिहार छोड़ करके भाग गई, उस पीड़ा को हम लोगों ने झेला है, हमारी पीढ़ी ने झेला है। किस तरह से माँ बाप ने अपनी बदहाली को देखते हुए भी अपने बच्चों को जमीन बेच बेच करके delhi में पढ़ने के लिए भेज दिया। नब्बे के लालू के दौर से पहले आपको बिहारी प्रवासी बहुत कम दिखते होंगे। जो लोग delhi में नब्बे के दशक से पहले से रहते हैं उन्हें पता होगा कि delhi या मुंबई में बहुत कम मात्रा में बिहारी होते थे, खास करके पढ़ने के लिए या फिर पढ़ने के बहाने से मजदूरी के लिए, इस तरह से बहुत कम बिहारी निकलते थे। लेकिन लालू राज में, लालू काल में जो जंगल राज आया, उस जंगल राज में बिहारी प्रवासी हो गया, बिहारी भगौड़ा हो गया और बिहारी ने भागना शुरू कर दिया। आज जब आप देख रहे हैं कि सड़कों पर मुंबई से पैदल चलते हुए जो आपको मजदूर दिखे, जिस चीज का रोना रोया जा रहा है, इन सब के लिए अपराधी लालू प्रसाद यादव है। लालू ने बिहार को उन बदहाली में, उन बुजदिलों में पहुंचा दिया। लालू को अभी उसकी सजा नहीं मिली है। लालू को तो अभी भ्रष्टाचार की ही सजा मिली है और लालू उसकी सजा तो जेल में भुगत रहे होते, तो लालू लंबे समय से जो अस्पताल में सजा भुगत रहे हैं वो किस अपराध की है? लालू ने जो ये खेल किया उसकी सजा उसे कोई अदालत नहीं दे सकती। इसीलिए ये समझना पड़ेगा कि लालू ने भले ही अपने नमक का गुलाम पत्रकारिता के पेशेवरों को बनाया, जिसके लिए आज मनी लॉन्ड्रिंग के जेम्स के चैनल के दो बिहारी रिपोर्टर को मैंने नाचते हुए देखा सड़क पे, और वो किस तरह से कह रहा था कि आपस में एक दूसरे से सवाल कर रहा था कि मैं मैंने यूट्यूब पे ही ये भी देखा है कि किस तरह से ये एक दूसरे से पूछ रहे हैं कि बिहार की राजनीति में कैसे बदलाव आएगा, क्या बिहार की राजनीति में क्या नीतीश की सत्ता चली जाएगी, इस तरह की बात। तब आप उनका मेंटल लेवल समझ जाएंगे कि कैसे कैसे ये जर्नलिस्ट रहे हैं। आप जरा समझिए बारीकी से जरा समझिए, चाईबासा घोटाला केस में लालू यादव को पांच साल की सजा हुई थी। मैं सुप्रीम कोर्ट की वो कहानी कैसे पहली बार जो लालू जेल गए वो भी बहुत इंटरेस्टिंग चीज सुनाऊंगा आपको, जो आपको कहीं सुनने को नहीं मिला होगा। एक आध बार मैंने शायद इस शो में कभी MANISH THAKUR SHOW में आपको कई बार सुनाया है, एक आध बार शायद। चाईबासा घोटाला जो है वो सैंतीस करोड़ का था, पांच साल का की सजा लालू को हुई। देवघर ट्रेजरी मामले चौरासी करोड़ का था, उसमें लालू को साढ़े तीन साल की सजा मिली। फिर दुमका ट्रेजरी मामले में पांच साल की सजा मिली। अब जो लालू यादव को जो सजा आज जो मिली है वो दुमका वाले मामले में मिली है, और आपको आश्चर्य लगेगा इस मामले में सात सात साल की सजा हुई है। लालू यादव को जो तर्क दिया गया था जमानत के लिए वो ये था कि सात साल की सजा हुई है तो साढ़े तीन साल से ज्यादा का समय उन्होंने काट लिया है, जेल में बिता लिया है। जबकि यदि कोई मजबूत दलील दी जाती और यदि लालू यादव को सचमुच में जेल रखने की प्लानिंग होती तो लालू यादव को चाहे दुमका केस में सात सात साल की सजा अलग अलग धाराओं में हुई है, मतलब एक साथ दोनों सजा नहीं चलनी है। उसमें कोर्ट ने स्पष्ट किया था कि सात साल की सजा सात साल की सजा खत्म होने के बाद होगा। तो कायदे से लालू को दुमका वाले मामले में चौदह साल की सजा है, तो ऐसे में सात साल जेल में होने से पहले लालू की रिहाई नहीं होनी चाहिए थी। तो क्या सरकारी पक्ष ने अपने पक्ष कमजोर रखे? लालू यादव को क्या प्रोसिक्यूशन ने बहुत आसानी से जमानत पे जाने दिया? उन तर्कों को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। क्या सरकार ने, मतलब सरकार मतलब प्रोसिक्यूशन, cbi, cbi ने लालू को जानबूझ करके जमानत पर छोड़ा है? क्या इसके पीछे की कोई स्ट्रेटजी है? बहुत बारीकी से समझिए। लालू जब से जेल में हैं, दो हज़ार सत्रह में जब वो जेल गए और दो हज़ार सत्रह में जब ये स्थायी रूप से पता चल गया कि लालू अब जेल में ही रहेंगे, उनकी पूरी जिंदगी जेल में कटनी है। और <clears throat> लालू यादव को इतनी सजा मिली है कि लालू यादव का ये जन्म अब के लिए जेल छोटा पड़ जाएगा। लालू यादव को सजा, जैसा मैंने बताया कि दो मामले में पांच पांच साल की हुई है, <clears throat> एक मामले में साढ़े तीन साल की हुई है, एक मामले में सात सात साल की सजा हुई है। तो ये तमाम जो सजा है उन सजाओं को यदि देख लें तो लालू यादव अब बूढ़े हो चुके हैं, उनके पास ना उतनी शारीरिक क्षमता बची हुई है और ना तीन पांच करने की का वो कौशल इस उम्र में और इस हालात में जब ईश्वर लाचार कर देता है तो बचता है।
सात सात साल की सजा लालू को मिली है और ये सजा उन्हें काटनी है, अभी लोअर कोर्ट से ही सजा मिली है। तो तय सी बात है कि लालू इन सब केसों को high court में चैलेंज नहीं करेंगे। इंटरेस्टिंग, मैं क्यों कह रहा हूं कि लालू जमानत पे बाहर नहीं निकलेंगे? ये जो जश्न मनाने की खबर चलाई जा रही है, ये जो सोशल MEDIA पर आप देख रहे हैं कि लिबरल गैंग के खिलंदरों ने ये चलना शुरू किया, लालू लालू को जेल जमानत मिल गई। लालू कहां है? एम्स में है। लालू हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया के सबसे बेहतरीन चिकित्सा का लाभ ले रहे हैं, स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। बुढ़ापा कई तरह की बीमारियों को साथ लेकर आता है, लालू को भी कई तरह की बीमारियां हैं। तो क्या लालू की बीमारी सिर्फ इसलिए है कि उन्हें जमानत चाहिए? क्योंकि तेजस्वी यादव ने high court के फैसले के बाद कहा है कि जमानत तो उनके पिता को मिल गई है, लेकिन उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, स्वास्थ्य के लिए चिंतित है। लालू प्रसाद यादव और उनकी सजा दरअसल भारतीय क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पर एक तमाचा है, एक कलंक है कि लालू दो हज़ार सत्रह में जब जेल में गए और दो हज़ार सत्रह के बाद अब सिलसिला ये शुरू हो गया, तो दो हज़ार सत्रह के बाद लगातार साढ़े तीन साल से जब लालू जेल में हैं, तो लगभग इतने ही वक्त से लालू अस्पताल में है। लालू या तो रिम्स के सरकारी वार्ड में हैं या फिर रिम्स के डायरेक्टर के सरकारी कोठी में निवास कर रहे थे। लालू के पास अर्दली हुआ करते थे, जो राजा महाराजा जैसे रखते हैं। लालू के पास दो दो अर्दली हुआ करता था। एक टेलीफोन, एक जो वीडियो लीक हुआ था, एक ऑडियो लीक जो लालू यादव का हुआ था, वहीं से हुआ था। लालू यादव को चूंकि झारखंड में congress और की सरकार है, उसमें लालू प्रसाद यादव के भी एक दो विधायक हैं, इसीलिए झारखंड की जो सरकार है, हेमंत सोरेन की सरकार, उसने लालू को पूरी सुविधा दे रखी थी। लालू रिम्स में भर्ती थे और रिम्स के वार्ड में कहा जाता है, जब कोरोना पिछले साल शुरू हुआ तो लालू का जहां वार्ड था, भले ही कोरोना से मर रहे थे झारखंड के लोग, लालू की सुविधा के लिए लालू जिस स्पेशल वार्ड में थे उसके आगे करीब दस बारह जो वार्ड थे उसमें किसी को रखा नहीं गया था ताकि लालू को कोरोना नहीं हो। एक सजायाफ्ता अपराधी के लिए, आम झारखंडियों के लिए किस ढंग की व्यवस्था थी, इस चीज को समझिए। बाद में झारखंड में रिम्स के जो डायरेक्टर थे उनके सरकारी कोठी में लालू यादव को का अस्थायी जेल बना दिया गया। तो लालू सिस्टम के वो मजाक हैं जिसने सिर्फ ऐश किया सजा के बाद भी, लेकिन फिर भी जेल हमेशा जेल होता है और लालू उस रूप में भी जेल में ही थे। लेकिन इस चीज को समझिए कि मैं एक बात कह रहा हूं कि चार मामले में लालू यादव को सजा हो चुकी है और उसमें उन्हें जमानत मिल गई है। लेकिन क्या लालू प्रसाद यादव को अब एक मामला जो बचा हुआ है उनका डोरंडा ट्रेजेडी मामला, उस मामले में डेढ़ महीने में सजा होना है या बड़ी हो जाए, जो भी हो, इस मामले में डेढ़ महीने में अदालत का फैसला आना है। और ये उम्मीद की जा रही है कि उसमें भी लालू यादव को लगभग पांच साल तक की सजा हो सकती है, क्योंकि सभी केस का जो है वो <coughs> मोटिव एक ही है। तो एक जो आखिरी मामला अब डोरंडा ट्रेजेडी का मामला जो है, डोरंडा ट्रेजेडी का मामला जो है उसमें भी लालू यादव को सजा हो, मतलब अंतिम कंडीशन में डेढ़ महीने में। अब यही इसी पॉइंट को समझने की जरूरत है, क्या लालू प्रसाद यादव अस्पताल से निकल जाएंगे? वो तो अपनी मर्जी है। लालू यादव अभी तक क्या सचमुच जेल में है? कहां से रिहाई होगी लालू की? रिहाई जमानत कोर्ट किस लिए देता है? जेल से निकलने के लिए। लेकिन लालू क्या जेल में है? लालू पिछले साढ़े तीन साल से किसी भी जेल में नहीं है। या तो रिम्स के अस्पताल में है, रिम्स के डायरेक्टर के सरकारी कोठी में रहे, और उसके बाद जब उन्हें वापस फिर रिम्स भेज दिया गया तो उनकी बीमारी इस कदर बढ़ गई कि उन्हें एम्स ले आया गया। अब चूंकि लालू मास्टर रहे हैं राजनीति के, इसीलिए लालू को आसानी से उन्होंने किस, किसी रूप में उनकी बीमारी को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता था। कुछ हो जाता तो एक सहानुभूति जो है लालू यादव के लिए होती, तो सरकार ने ऐसा अवसर नहीं दिया, लालू का एम्स में इलाज चलता रहा। लेकिन अब लालू प्रसाद यादव अपने घर जाने के लिए आजाद हो गए हैं। लालू की पत्नी छठ नहीं करती है जब से लालू को सजा हुई है। तो अब क्या लालू प्रसाद यादव जब उन्हें जमानत मिल गई है चारों मामले से, तो क्या वो अब घर चले जाएंगे या फिर डेढ़ दो महीने और इंतजार करेंगे अस्पताल में ताकि डोरंडा मामले में फैसला आ जाए? यदि डोरंडा मामले में लालू यादव को सजा हो जाती है तो लालू कंटिन्यूअसली अस्पताल में रहेंगे। अब इस इस बारीक चीज को समझिए। लालू यादव यदि अभी अस्पताल से बाहर चले जाते हैं, घर चले जाते हैं, पटना में राबड़ी देवी के सरकारी निवास में चले जाते हैं, इसका मतलब है कि कुछ दिनों बाद जब उन्हें डोरंडा मामले में सजा होगी तो सीधे जेल जाएंगे, अस्पताल में नहीं जाएंगे। तो क्या अस्पताल का जो प्रभावशाली लोगों के लिए अस्पताल एक फाइव स्टार होटल है, तो लालू यादव क्या इतने बेवकूफ हैं कि लालू यादव जमानत पे घर चले आएंगे, या लालू उसी कंडीशन में रहना चाहेंगे जिस कंडीशन में है? और जो ही उन्हें डोरंडा मामले में सजा नहीं मिलती है या फिर जमानत मिल जाती है तब वो जेल छोड़ करके वापस आ जाएंगे। क्योंकि यदि अभी वो जेल, अभी यदि वो जमानत पे, वो तो जेल में है नहीं, वो तो है अस्पताल में। लालू यादव तो साढ़े तीन साल से किसी जेल में नहीं रहे हैं, अस्पताल में है। यही हमारे जुडिशियल सिस्टम का, यही हमारे न्यायिक सिस्टम का, हमारी न्यायपालिका पर, न्यायिक व्यवस्था पर एक दाग है कि क्या लालू यादव जैसे अपराधियों को जो सुविधा अस्पताल की मिली है, क्या आम आदमी को मिलता है, मिल सकता है? क्या यदि आप संपन्न भी हैं तो क्या इस तरह की सुविधा आपको मिल पाएगी कि एक अपराधी जो चार चार मामले में सजा याफ्ता है वो क्या इस तरह से जेल के बदले अस्पताल में होगा? तो लाल बहुत बारीकी से इस चीज को समझिए। लालू प्रसाद यादव के जमानत के लिए एरी चोटी का पसीना उनके बच्चे, कोई नवरात्रा कर रहा है, एक बेटी सुना है कि रोजा भी रखी हुई है, राबड़ी तब तक छठ नहीं करेंगी जब तक लालू वापस नहीं लौट जाते हैं। तो इन सब चीजों को समझने के बाद ये समझना पड़ेगा, क्या लालू ने सही मायने में सजा काटी है? क्या लालू ने कुछ भी सजा काटी है या लालू ने स्वास्थ्य लाभ लिया है मौज का? क्या लालू जैसे लोगों को सजा भी होती है या लालू जैसे लोगों को सजा होती है ईश्वर सजा देता है? क्या लालू को वो सजा मिल रही है? अब इस चीज को समझिए। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि डोरंडा ट्रेजरी मामले में लालू यादव का फैसला डेढ़ महीने बाद आना है, एक से डेढ़ महीने में। तो लालू तब तक अस्पताल से नहीं निकलेंगे जब तक वो फैसला नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि अभी यदि वो अस्पताल से निकल जाते हैं, जमानत ले लेते हैं, क्योंकि अस्पताल भी एक तरह का जेल है, जिस अस्पताल में वो हैं उनसे कौन मिलेगा, अभी आजादी नहीं है कि किसी से भी वो मिल सकते हैं। जेल आखिरकार जेल होता है। तो अभी यदि वो एम्स में भी हैं तो वो जेल है, एम्स का उनका वार्ड जेल है और जेल की तरह वो किलेबंदी है उनके लिए। उनसे कौन मिलेगा कौन नहीं मिलेगा ये सिस्टम जो है वो तय करता होगा। अब सोचिए लालू यादव क्या है और लालू यादव के लिए कैसे एक, एक माहौल बनाया इस MEDIA गिरोह ने कि मोदी सरकार आई तो लालू को सजा हुई। इसका कोई मायने मतलब नहीं। दो हज़ार तेरह में लालू यादव को पहली बार सजा हुई जब यूपीए की सरकार थी, और दो हज़ार तेरह में ही सुप्रीम कोर्ट का एक हिस्टोरिकल जजमेंट आया था जिसने लालू यादव जैसे नेताओं के पूरे पॉलिटिकल करियर को तबाह कर दिया। उस समय के चीफ जस्टिस की बेंच, जस्टिस के जी बालाकृष्णन की बेंच में लालू प्रसाद यादव के मामले की सुनवाई चल रही थी। लालू यादव इसी चाईबासा मामले में, देवघर मामले में मेरे ख्याल से शायद उन्होंने अदालत को चैलेंज किया था कि जो जज उनके मामले की सुनवाई कर रहा है उस जज पर उनका भरोसा नहीं है। कमाल की चालाकी की गई थी कि लगातार लंबे समय तक जो जज उनके मामले की सुनवाई कर रही थी कर रहे थे उस जज पर उन्होंने कहा था कि मुझे इस पर भरोसा नहीं है, इसलिए जज बदल दिया जाए। यह मामला सुप्रीम कोर्ट आया और यकीन मानिए मैं उस समय प्रेस बॉक्स में हुआ करता था, करीब करीब तय हो गया था कि सुप्रीम कोर्ट इस बात से कन्विंस हो गया है कि लालू प्रसाद यादव के लिए अदालत बदल दिया जाएगा जज और और लालू प्रसाद यादव दूसरे जज उनके मामले की सुनवाई करेंगे। इसका मतलब है कि लालू पर जो फैसला आना था वो फिर लंबे समय तक टल जाता। लेकिन शांति भूषण ने शानदार ढंग से अगले दिन वकालत की और उन्होंने जो जिरह किया, मैंने अपने जीवन में अदालत की सुनवाई के दौरान, रिपोर्टिंग के दौरान किसी वकील की के जिरह से इतना प्रभावित नहीं हुआ जो शांति भूषण के जिरह से। जस्टिस के जी बालाकृष्णन की उन्होंने कायदे से कहिए कि जमीर एक तरह से हिला दिया था और कहा था, मिलॉर्ड, यदि लालू जैसे एक्यूज के पक्ष में आपने ये फैसला कर दिया कि इतने दिनों तक जो जज इस मामले की सुनवाई करके जजमेंट रिजर्व किए हुए है उस जज को यदि बदला तो ये गलत परंपरा शुरू हो जाएगी। और अल्टीमेटली ये हुआ कि जज नहीं बदले गए, वरना अदालत को यह फैसला करना था, लालू यादव से पूछना था, cbi से पूछना था और झारखंड सरकार से पूछना था कि इस जज के बदले कौन जज होना चाहिए। मतलब जज तो बदला ही जाना है, कौन जज होना है। लेकिन शांति भूषण ने अपनी शानदार जिरह से पूरा लालू यादव को जीवन भर के लिए जेल में रहने को अभिशप्त कर दिया। उससे कुछ ही दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया था कि दो साल से ज्यादा यदि किसी अपराधी को सजा हो जाती है, यदि वो सांसद या विधायक है तो उसकी सदस्यता खत्म हो जाएगी। लालू यादव और ओम प्रकाश चौटाला इसके पहले शिकार बने और लालू यादव के कारण ही, लालू चूंकि उस समय में यूपीए सरकार में सहयोगी पार्टी थे, लालू यादव के कारण ही आपको याद होगा कि एक विधेयक पास किया गया था, कैबिनेट ने फैसला किया था मनमोहन सिंह सरकार की कि सुप्रीम कोर्ट को उस फैसले को बदल दिया जाए, जिसे प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान प्रेस क्लब में rahul gandhi ने फाड़ के फेंक दिया था, नाटक करवाया गया था rahul gandhi से कि इसे मैं डस्टबिन में फेंकता हूं, क्योंकि उस समय congress पर भ्रष्टाचार का जम के आरोप लगा हुआ था और यह था कि congress एक तरह तो भ्रष्ट पार्टी है ही और ऐसे भ्रष्ट लोगों के बचाव में सुप्रीम कोर्ट के आदेश को बदल देती। लेकिन rahul gandhi को शाइनिंग करना था, चमकाना था, इसीलिए rahul gandhi से वो दस्तावेज फड़वाए गए प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में। सौभाग्यवश मैं भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी हिस्सा था। अब इस चीज को समझिए, लालू यादव को, लालू जो ही उसको फाड़ करके फेंक दिया rahul gandhi ने, उसके बाद rahul gandhi फिर अभिशप्त हो गए लालू प्रसाद यादव के लिए। और इसीलिए कहा जाता है कि वहीं से रिलेशन खराब होने लगे, क्योंकि congress को लगता था कि जब तक लालू का सहयोग नहीं होगा केंद्र में उनकी सरकार बनेगी नहीं। ये सब कहानियां हैं। उससे पहले हट करके दो हज़ार तेरह में लालू सजा के लिए जेल जाने लगे, लेकिन लालू जेल कब जाने लगे, इन सब चीजों को यदि आप समझेंगे तब आपको समझ में आएगा कि लालू दरअसल जेल उस समय जाने लगे जब लालू प्रसाद यादव सरकार चलाते थे। लालू प्रसाद यादव ऐसे नेता थे जो कहते थे कि मैं मैं गॉड फादर हूं, मैं ही सत्ता और सिस्टम चलाता हूं। ये एक तस्वीर बहुत रोचक है, जब लालू प्रसाद यादव ने दो हज़ार उन्नीस में जमानत अर्जी लगाई थी तो कोर्ट ने कहा था कि लालू, क्या आपको जमानत इसलिए दे दी जाए ताकि आप हाथी पर घूमें? इसीलिए मुझे लगता है कि वो जजमेंट याद होगा लालू को और दोबारा इस तरह की हरकतें नहीं करेंगे कि जमानत को जश्न मनाएंगे। लालू यादव को पहली बार जब जेल भेजे गए थे लालू तीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को, उस समय केंद्र में सरकार जो थी वो इंद्र कुमार गुजराल की थी। और आपको आश्चर्य लगेगा कि उससे पहले जो चार्ज फ्रेम हुआ था लालू यादव के ऊपर, उस समय सरकार देवेगौड़ा की थी, हरदन हल्ली डोडे गौड़ा देवेगौड़ा की। और लालू को कब जेल जाना पड़ा, ये सब चीजें आपके लिए मैंने रखा है। उन्नीस उस समय ये वो दौर था जब लालू खुद को किंग मेकर कहा करते थे, I am the king maker. और वो साबित भी करते थे कि मैंने देवेगौड़ा को मैंने देवेगौड़ा को देश का प्रधानमंत्री बनाया, मैंने गुजराल को देश का प्रधानमंत्री बनाया। और बिहार के एक, एक बड़े पत्रकार हैं संकर्षण ठाकुर, उन्होंने अपनी किताब में इस बात की व्याख्या की है कि कैसे लालू प्रसाद यादव धमकाते थे गुजराल को, देवेगौड़ा को। जब देवेगौड़ा ने cbi डायरेक्टर बनाया था जोगिंदर सिंह को, जोगिंदर सिंह और जोगिंदर सिंह ने ही लालू प्रसाद यादव के जेल की स्क्रिप्ट लिख दी थी कि चारा घोटाला उन्हीं की निगरानी में हुआ। उन्होंने इसकी पूरी जो है cbi की इनसाइड स्टोरी लिखी थी, एक किताब है जो मेरे पास है, इनसाइड स्टोरी cbi की। जोगिंदर सिंह अब नहीं रहे, स्वर्गवासी हो गए। cbi डायरेक्टर जैसे आप मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में टी एन शेषन के बाद किसी को याद नहीं रख पाते, वैसे ही cbi डायरेक्टर में आप जोगिंदर सिंह के अलावा किसी को याद नहीं रख पाते होंगे। जोगिंदर सिंह वही शख्सियत थे जिसने लालू यादव जैसे नेताओं की जिंदगी जेल में बिताने की पूरी एक तरह से भगवान चित्रगुप्त की तरह उनकी स्क्रिप्ट लिख दी थी। तो इस बात को समझना होगा कि लिबरल गैंग ने कैसे ये षड्यंत्र किया, चाहे वो राजदीप सरदेसाई हो, शेखर गुप्ता हो, इस तरह के लोगों ने जब लालू को जेल हुआ तो कहा कि लालू पिछड़ी जाति के हैं इसीलिए जेल जा रहे हैं। चिदम्बरम कौन सी जाति के हैं?
ऐसे ऐसे इन फ्रॉडों ने पत्रकारिता की जिसने जाति से जोड़ा कि पिछड़ी जाति है। और ये समझना पड़ेगा कि लालू यादव जब पहली बार जेल गए, या लालू यादव की जब जेल जाने की कहानी शुरू हुई, जब ये तय हो गया कि लालू जेल ही जाएंगे, लालू के ऊपर कहानी एक सौ पैंतीस दिन के लिए जब जेल गए तीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को, तब उन्होंने मुख्यमंत्री की कुर्सी अपने पत्नी को सौंप दी थी। उसकी भी एक अद्भुत, एक बेहतरीन कहानी है कि लालू प्रसाद यादव को कहा गया कि आप जनता दल के अध्यक्ष पद की कुर्सी छोड़ दीजिए। लालू ने ना पार्टी के अध्यक्ष पद की छोड़ी, ना मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी चाहिए। उन्होंने पार्टी तोड़ करके आर जे डी बना लिया, उसके अध्यक्ष वो खुद रहे और मुख्यमंत्री अपनी पत्नी को बना करके जेल चले गए। लेकिन जेल किस काल में गए? जब इंद्र कुमार गुजराल देश के प्रधानमंत्री थे। गुजराल कौन थे जिसे लालू प्रसाद यादव ने प्रधानमंत्री बनाया था? संकर्षण ठाकुर लिखते हैं अपने किताब किताब में कि लालू प्रसाद यादव ने होटल में सो रहे इंद्र कुमार गुजराल को उठाया था और कहा था कि मैं तुम्हें प्रधानमंत्री बना रहा हूं, गाड़ी भेज रहा हूं, जल्दी आ जाओ। एक मीटिंग में लालू प्रसाद ने उन्हें प्रधानमंत्री पद एहसास कराया कि तुम्हें मैं प्रधानमंत्री बना रहा हूं। लालू प्रसाद वो शख्सियत थे जो गुजराल को प्रधानमंत्री बनने के लिए राज्यसभा, पटना से राज्यसभा के लिए भेजा था। जब वो चुनाव नहीं जीत पाए तो उन्होंने राज्यसभा से पटना भेज पटना से राज्यसभा से भेजा था, बिहार से राज्यसभा की सीट से भेजा था, पटना से वो चुनाव हार गए थे। तो वैसे थे लालू प्रसाद यादव। लालू प्रसाद यादव के उस अहंकार को टूट टूटा था जब खुद को किंग मेकर कहते थे, और जिसे उन्होंने किंग बनाया उन्होंने ही उन्हें जेल भेजने का रास्ता तय किया, उन्हीं के दौर में जेल। लेकिन बड़े षड्यंत्र से यह प्लांट किया जाता है कि narendra modi ने उन्हें जेल भेजा। narendra modi सौभाग्यवश अपर कास्ट के नहीं है, वरना ये लिबरल गैंग के लोग, इन शेखर गुप्ताओं जैसे षड्यंत्रकारी लोग, जिन्होंने लालू के पहली बार जेल जाने पर ये कहानी लिखी थी कि लालू दो हज़ार सत्रह में शेखर गुप्ता ने जब ये सब <clears throat> खलियर हो गए थे तो इन लोगों ने अपने अपने वेबसाइट पे लिखा था कि क्या पिछड़ी जाति के होने के कारण लालू जेल गए, क्योंकि इसमें उन्होंने लालू के साथ साथ डी एम के के नेता ए राजा को भी जोड़ा था और इस तरह का षड्यंत्र किया गया। इन लोगों ने लालू यादव पर कभी स्टोरी नहीं की कि लालू जैसे नेता जेल क्यों गए, इस तरह का अपराध क्यों किया गया। आज देखिए, लालू जैसे नेता जब सजा याफ्ता अपराधी हैं, आप नहीं मानते हैं कुछ भी हो, ये सजा याफ्ता अपराधी हैं, अदालत ने सजा दिया हुआ है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा सजा नहीं हुई है, अदालत ने सजा दी है, एक मामले में नहीं, चार चार मामले में। फिर भी लालू जैसे नेताओं का महिमा मंडन होता है। इस षड्यंत्र को समझिए, ये खेल क्या है। उनके जमानत की बात की जाती है। लालू इतने कच्चे खिलाड़ी नहीं हैं कि वो जमानत पर जेल से वो बाहर निकलेंगे। लालू जेल में नहीं, अस्पताल में मौज ले रहे हैं। लालू यादव के कृत्य ऐसे हैं उनको माफी तो ईश्वर ही दे सकता है, कोई अदालत, कोई इंसानी अदालत क्या दे सकता है। आज जब कोरोना के काल में मैं अक्सर देखता हूं कि सबसे ज्यादा प्रवासी बिहारी सड़कों पे मजदूर भागते नजर आते हैं, तो मुझे लालू यादव याद आते हैं। नब्बे के दशक में हमारी पूरी पीढ़ी यदि बिहार से भागने को विवश हुई तो लालू यादव के कारण। वो जंगल राज, वो आतंक का राज, वो छीना झपटी का राज, वो लूट का राज। लालू यादव की बड़ी बेटी की जब शादी थी पटना में, कि खूब प्रचलन में है, कहानियां खूब बनी कि लालू यादव उस समय में पटना में जितने भी शोरूम में कारें थी वो कारें उठा ली साधु यादव ने, ताकि अपनी भांजी की शादी में नई कार का रेला लगा दिया जाए। और जितनी कार वापस भेजने की इच्छा हुई उतनी भेजी गई, बाकी रख ली गई, जो मर्जी किया रख लिया गया। यही कारण है कि पटना में सालों तक आप बेहतरीन शोरूम आप कार की नहीं देख पाए। और यही कारण है कि बिहार में आज भी लोग हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं कि बड़ा बिजनेस को स्थापित किया जाए। वो डर, वो खौफ अब तक खत्म नहीं हुआ। इसीलिए जब कभी भी नीतीश कुमार को कटघरे में खड़ा किया जाता है तो लालू यादव का दौर याद आता है। जाते जाते आतंक, भय, अंदर की जो मन स्थिति है उससे जाती नहीं है। इसीलिए ये जो दिमागी हमला है जो लालू के दौर में अब तक हुआ, अब तक जो ये मानसिकता बिहारियों में है कि बिहार में कुछ नहीं हो सकता। अब सोचिए, वही बिहारी जब बिहार की सीमा लांघता है तो सिविल सर्विस में भी टॉप करता है, वो आई I T N भी सबसे ज्यादा होता है, वो मेडिकल में भी सबसे ज्यादा होता है, वो इस देश को घुमाने वाला पत्रकारिता का खिलंदर भी सबसे ज्यादा वही है। पत्रकारिता का पेशा का खिलंदर जो सिस्टम को घुमाता है इतना, वो सबसे ज्यादा बिहारी ही है। हिंदी जर्नलिस्ट इतिहास में सबसे ज्यादा प्रभावशाली वही है, नौकरशाह सबसे ज्यादा वही है, सब कुछ वही है, रिक्शा चलाने वाला भी सबसे ज्यादा वही है। ऐसी क्या बेबसी है? इतनी योग्यता है, इतनी योग्यता बिहार में है, तो वो बिहारी अपने स्टेट में वो योग्यता क्यों नहीं दिखा पाता? जब कोई बिहारी बिहार के बाहर निकलता है तभी वो योग्यता क्यों दिखाता है? ये अपने आप में एक, कोई भी बिहारी आज आप देखेंगे delhi मुंबई में मेरे गांव के, मेरे जिले के कई लोग हैं जो बेहतर बिजनेसमैन हो गए हैं। बिहारी के लिए बिजनेसमैन जैसे शब्द नहीं थे, आज बिहारी बेहतर बिजनेसमैन भी है। मुझे याद आता है गुजरात में जब मैं एक महीना रहने का अवसर मिला तो मुझे एक गुजराती पत्रकार साथी ने कहा था कि मनीष जी, गुजराती ये सोचता है कि हम आठवीं से ज्यादा पढ़ करके क्या करेंगे, हम अपना बिजनेस चलाएंगे, कोई ग्रेजुएट बिहारी ले आएंगे, वो मेरा मुनीमगिरी करेगा।
बिहारी चूंकि अपना जमीन जायदाद बेच करके वो ग्रेजुएट होने में ही लगा रहता है, कंपटीशन की तैयारी में ही। लेकिन आज गुजरातियों के संपर्क में या कहीं और के संपर्क में बिहारी delhi से लेकर के delhi एन सी आर में बेहतर आप बिजनेसमैन बिहारी को देंगे, मुंबई में, दूसरे शहरों में आप बेहतर बिजनेसमैन बिहारी को देखेंगे, नौकरशाही में, पत्रकारिता में, इंजन टेक्नोलॉजी में तो बिहारी हमेशा से अव्वल रहे हैं। लेकिन अपने आप में सवाल है कि बिहारी जब तक बिहार नहीं छोड़ता तब तक उस मानसिक रूप से वो क्यों ऐसा हो पा नहीं हो पाता है। बिहारी अपने अतीत पे क्यों गर्व करता है कि उसके पास नालंदा है, उसके पास बोधा गया है, उसने देश को महावीर दिया, उसने देश को गौतम बुद्ध दिया, उसने देश को अशोक दिया, उसने देश को चंद्रगुप्त दिया, उसने देश को चाणक्य दिया। ये गौरव गाथा ही सुनाता है बिहारी। और उसके बाद बिहारी शब्द एक गाली बना नब्बे के दशक में। ये आप पे छोड़े जाता हूं कि इसके लिए कौन जिम्मेदार है, और लालू यादव को अदालत ने जो सजा दी है, क्या वही सजा काफी है? इस बात को समझना पड़ेगा। चूंकि आप लोगों के डिमांड पे विश्लेषण था, जब मैं शाम में आ रहा था उस समय भी आप लोगों ने कहा था कि मनीष जी इस पे जरूर विश्लेषण कीजिएगा। मुझे लगता है कि ये पीड़ा एक बिहारी के रूप में मेरी है और संभवतः किसी को बुरा भी लग सकता है, लेकिन ये पीड़ा एक बिहारी के रूप में मैंने महसूस किया है, मैंने अपने आसपास महसूस किया है। लालू इसके लिए बहुत बड़े अपराधी हैं। लालू को कितनी भी सजा अदालत दे दे वो सजा कम है। लालू ने पूरी पीढ़ी को तबाह किया है, एक पूरी पीढ़ी को तबाह किया है। लालू जातिवाद की घृणित राजनीति की, लेकिन अपने परिवार के अलावा उन्होंने अपनी जाति का भी कोई भला नहीं किया। यदि गुंडागर्दी उनसे कराने के अलावा उन्होंने अपनी जाति का भी कोई भला नहीं किया। इस सच को कभी स्वीकार नहीं किया गया कि लालू ने अपने नौ बच्चों के अलावा कहां दिया कि अंत में रामकृपाल यादव जैसे उनके सभी तमाम हनुमान उन्हें छोड़ करके चले गए, कोई नहीं रहा साथ। साधु यादव जैसे लोग भी बाद में साथ में छोड़ते गए, हर कोई जो नजदीक था सबके सब साथ छोड़ते चले गए। तो अपने आप में ये एक है कि आज स्वास्थ्य की मांग तो आदमी हर किसी के लिए करता है, मैं भी उनके बेहतर स्वास्थ्य की कामना करता हूं कि वो स्वस्थ रहें, लेकिन वो हर चीज देखें जिससे ये पता चल सके कि लालू ने एक पूरी पीढ़ी को कैसे बर्बाद कर दिया है, लालू ने इस देश को क्या दिया है। और लालू जैसे लोगों के साथ आप कमाल की बात आप देखेंगे कि लालू की चापलूसी में बिहार के अपर कास्ट के लोग ही रहे हैं, जितने भी पत्रकार रहे हैं उन सब भले लालू थूकते थे, गरियाते थे, लेकिन बाद में वो सहलाते थे। तो तमाम पत्रकार जिन्हें आप देखेंगे, जिस भूरा बाल साफ करो का नारा लालू ने दिया, उनके इर्द गिर्द वो तमाम पत्रकार भूरा बाल वाले ही होते थे, जो चार कास्ट को उन्होंने भूरा बाल कहा था। उनके सेक्रेटरी हमेशा उसी भूरा बाल समाज के होते थे, लेकिन पब्लिक के लिए उन्होंने ये नारा दिया।
इस बात को समझना पड़ेगा। इस माई समीकरण में भागलपुर के एक दंगा मुझे याद आता है, भागलपुर का एक दंगा, उसमें मैक्सिमम जो अपराधी थे जिसे अदालत ने सजा दी वो लालू की जाति के ही थे। लेकिन लालू ने एम वाई समीकरण बनाया और लालू ने वायदा किया था कि भागलपुर के अपराधियों को हम सजा दिलाएंगे, लेकिन जब तक लालू यादव सत्ता में रहे अपनी पत्नी और अपने दौर में भागलपुर के अपराधियों को कोई सजा नहीं। कमाल की बात यह है कि देख लीजिए कि ममता बनर्जी का टेप लीक हो गया, साफ हो गया कि कैसे तुष्टिकरण के समाज के साथ वो खेलती हैं, तुष्टिकरण के समाज के लाशों के साथ वो खेलती हैं, फिर भी वो तुष्टिकरण का समाज ममता के साथ ही रहना चाहता है। क्यों? क्योंकि तुष्टिकरण एक ऐसी चीज है जिसमें तुष्ट करना होता है। मतलब मैं अक्सर जिस चीज के लिए कहता हूं कि दस मदरसे के शिक्षकों की सैलरी बढ़ा देना, इमामों की सैलरी बढ़ा देना, इससे यदि पूरी जाति संतुष्ट हो जाती है तो इसे तुष्टिकरण कहते हैं। और उसके बाद उनके लाशों से खेला जाए, जो अब कोई कह नहीं रहा है, बल्कि ममता के ऑडियो से सामने आ चुका है। न्यूज बेस जी कहते हैं साधु यादव ने हमारे हुंडई कार के शोरूम से बंदूक के नोक पर सात कार उठा ले गए, ये बोलकर कि पटना में रहना है तो औकात में रहना सीखो। देखिए अब ये प्रत्यक्षम किम प्रमाणम हो गया। इसीलिए मुझे याद आता है कि जब मैं पहली बार बिहार की सीमा से बाहर निकला तो मुझे लगा कि कहते हैं ना कि कुआं का मेढक, मुझे लगा देश इतना विकसित है और हमारा बिहार कहाँ है। पटना में उस समय गिने चुने शोरूम नहीं हुआ करते थे गाड़ियों के, नब्बे के दशक में गिने चुने शोरूम थे, उन शोरूम से इनकी बेटियों को उठा लिया। आज एक मजाक चल रहा है कि कोरोना काल में जो है टेंथ में एग्जाम नहीं देना पड़ा बच्चों को। यदि लालू प्रसाद यादव आज होते, उनके यदि आज लालू के बच्चों ने मैट्रिक का फॉर्म भर दिया होता तो दोनों बच्चे आज पास कर दिए होते। सोचिए, ये लालू यादव के लिए ही कलंक की बात है। जिस लालू ने बिहार की पूरी पीढ़ी को बर्बाद कर दिया शिक्षा में, जिस लालू ने बिहार की पूरी पीढ़ी का शिक्षा तंत्र बर्बाद कर दिया, अपने पांचवी फेल बेटे को शिक्षा स्वास्थ्य मंत्री बना दिया, नौवीं फेल बेटे को डिप्टी सी एम बना दिया, लेकिन दोनों बच्चे, उसके दोनों बेटे मैट्रिक नहीं पास कर पाए। बेटियों को डॉक्टर इंजीनियर बना दिया, लेकिन किसी ने इलाज नहीं किया कभी। मीसा मेडिकल में टॉपर रही, लेकिन कभी मुझे नहीं लगता कभी वो अस्पताल में एज एज ए डॉक्टर गई हूँ। तो ये चीजें दिखाता है कि किस तरह से सिस्टम का मजाक उड़ाया और ऐसे ऐसे राजनेताओं का महिमा मंडन किया गया। ये विश्लेषण मुझे लगता है सिर्फ इसी लिहाज से था। न्यूज बेस जी ने एक बहुत अच्छी बात कह दी है जो इस पे मुहर लगा कि कैसे बर्बाद किया गया बिहार को, कैसे उठाई गई। अपहरण एक व्यवसाय बन गया बिहार। अपहरण से नब्बे के दशक में अपहरण से बड़ा कोई व्यवसाय नहीं था बिहार में। कम से कम बिहार उस दौर से निकला है, इसीलिए बिहार की तुलना दूसरे राज्यों से नहीं की जा सकती है। बिहार उस दौर से निकला है, इसीलिए बिहार को नीतीश से बहुत अपेक्षा नहीं रहती है। लोगों को लगता है कम से कम नीतीश के राज में जीना तो सुकून से जी तो रहे हैं, यही बड़ी चीज है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। मुझे लगता है कि विश्लेषण आपको इस लिहाज से पसंद आया होगा। <clears throat> हम लगातार, चूंकि शाम से आप लोगों ने, कई साथियों ने कहा कि मनीष जी इस पर विश्लेषण कीजिए, आप ये बताइए हमें कि लालू यादव पर आप लोगों को विश्लेषण चाहिए था, तो मैंने सोचा कि इस पे कम से कम एक विश्लेषण जरूर बनता है। मन लालू से छूटता देखकर ऐसा लगता है कि लेबोरेटरी में भूल से खतरनाक कोरोना वायरस लीक हो गया। देखिए, लालू अभी बाहर नहीं निकलेंगे, मेरा अपना मानना जो इस विश्लेषण का आधार है, मैं कह रहा हूं कि बहुत बारीक चीज, लालू मुझे नहीं लगता है कि वो बाहर निकलेंगे। जमानत तो उन्होंने ले ली है, डेढ़ महीने बाद ही पांचवें मामले में फैसला आना है। यदि उस मामले में सजा हो गई तो लालू को सीधे जेल जाना पड़ेगा, फिर वो अस्पताल का बहाना नहीं ढूंढ पाएंगे। इसीलिए लालू तब तक बाहर नहीं निकलेंगे एम्स से जब तक पांचवें मामले का फैसला ना आ जाए। और दूसरी बात है, इतनी आसानी से यदि बाहर आ जाएंगे तो ये ढोंग खुल जाएगा कि लालू यादव को कोई बीमारी नहीं थी, वो ढोंग से अंदर थे और सिस्टम का मजाक बना रहे थे। सिस्टम का मजाक तो हम लोग देखते ही रहते हैं, ऐसे ही उड़ता रहता है, बस सिर्फ इसे समझने की जरूरत है। और मेरे जैसे एक अदना से पत्रकार ने आपको यही कोशिश की है कि आपको वो बताया जा सके, वो समझाया जा सके। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत आभार।